हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कर रहे हैं continuity की एक्सरसाइज का एक important question, question number eighth. Discuss continuity of a function f x at x is equal to zero. कहने का मतलब कि जब x की वैल्यू ज़ीरो है यहाँ पर ग्राफ पेपर में, तो जो इस फंक्शन का ग्राफ बन रहा है, मान लीजिए ये बन रहा है, तो कहीं वो ग्राफ टूट तो नहीं रहा, सीधा बन रहा है ना, कंटिन्यूज, कंटिन्यूसली चल रहा है ना जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो, ठीक है। तो वो हमने चेक करनी है, अभी डिस्कस करनी है यहाँ पे इस क्वेश्चन में। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन हमें कैसे दिया है, देखिए वो कह रहे हैं x जब ज़ीरो नहीं लेना तो फंक्शन का बिहेवियर ये है, ये है फंक्शन, और x जब ज़ीरो लेना है तो फंक्शन क्या है, फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो है। तो मैं थोड़ा इसका मेकअप कर रहा हूँ यहाँ पे कि इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ कि भैया दिया है कि x is equal to zero, जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो fx की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो है, ठीक है। यहाँ fx लिख लेते हैं कि fx को मैं दोबारा लिख रहा हूँ क्या कि जब x की वैल्यू ज़ीरो है तो fx की वैल्यू ये क्या है, यहाँ पे ज़ीरो है, गिवन है ये। और जब x की वैल्यू ज़ीरो नहीं है तो फंक्शन का बिहेवियर ये है, यानी कि x की वैल्यू ज़ीरो नहीं है मींस ज़ीरो से पीछे, x की वैल्यू जब ज़ीरो से पीछे लेंगे तो भी फंक्शन ये वाला लेंगे, और x की वैल्यू जब ज़ीरो से आगे लेंगे तो भी फंक्शन यही वाला लेंगे। ये क्लियर है हमें कि अब क्वेश्चन हम इसके बजाय इस रूप में देखेंगे कि ऐसे है क्वेश्चन, ठीक है, ठीक कर दिया हमने। अब देखिए हमें continuity चेक करनी है। कोई भी फंक्शन कंटिन्यूस होता है अगर उसकी लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर आ जाए राइट हैंड लिमिट के, और ये दोनों पहले बराबर आ जाएं, और फिर ये एक और चीज़ बराबर चाहिए, फंक्शन की वैल्यू उस गिवन पॉइंट पे। यहाँ पर गिवन पॉइंट क्या दिया है, ज़ीरो। हमें ज़ीरो पे चेक करना है कि फंक्शन कंटिन्यूस है या नहीं है। तो हमें ये चीज़ प्रूव करनी है कि राइट हैंड लिमिट बराबर आएगी लेफ्ट हैंड लिमिट के, left hand limit equal to right hand limit equal to function की वैल्यू उस पॉइंट पे आएगी। अगर ऐसा आ जाए तो फंक्शन कंटिन्यूस है, ठीक है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे लेफ्ट हैंड लिमिट, ठीक है। लेकिन उसको करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा कि मोड एक्स क्या होता है। देखिए मोड एक्स जो है इसको भी हम दो जगह तोड़ते हैं मोड x को। जब कभी भी आप x less than zero, ठीक है, जीरो से नीचे कोई भी वैल्यू कभी भी पुट करेंगे तो ये जो मोड x होता है उसको हम माइनस एक्स पुट कर सकते हैं, ठीक है। क्यों कर सकते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। पहले देखिए कि x less than zero कभी भी, जीरो से छोटा कभी भी पुट करेंगे तो मोड x को हम माइनस एक्स लिख सकते हैं, और x कभी भी हम जीरो से बड़ा पुट करेंगे तो मोड x को हम प्लस एक्स लिख सकते हैं, ठीक है। अब कैसे लिख सकते हैं ये यहाँ प्रैक्टिकली करते हैं कि भाई mod x equal to minus x होता है। आप कोई भी नेगेटिव वैल्यू ले लीजिए, मैंने कहा जीरो से छोटी, नेगेटिव हुई ना, आप कोई भी नेगेटिव वैल्यू ले लीजिए और यहाँ पुट करिए तो देखिए ये बराबर आएगा। मैंने लिया x is equal to minus three, कुछ भी ले लो, हम प्रैक्टिकल कर रहे हैं। तो जब यहाँ माइनस थ्री पुट किया और इधर भी माइनस थ्री पुट किया तो देखिए मोड माइनस थ्री क्या होता है, पॉजिटिव का हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, ये भी थ्री आ गया, दोनों साइड बराबर आ गई। तो इससे हमें क्लियर हुआ कि मोड x जो है वो माइनस एक्स आप लिख सकते हो, लेकिन आपकी जो x की वैल्यू है वो जीरो से छोटी ही होनी चाहिए, नेगेटिव ही होनी चाहिए, ठीक है। हो गया ये क्लियर कि मोड x जो माइनस एक्स लिख सकते हैं लेकिन x की वैल्यू जीरो से छोटी होनी चाहिए। इसी तरह मोड x को आप x लिख सकते हो लेकिन x की वैल्यू जीरो से बड़ी ही होनी चाहिए, यानी कि पॉजिटिव ही होनी चाहिए, ठीक है। कोई भी पॉजिटिव वैल्यू ले लो, तो मैंने लिया x is equal to two check करने के लिए, तो जब यहाँ पुट करेंगे टू तो आ गया ना टू इक्वल टू टू, तो इसका मतलब हम मोड x को प्लस एक्स लिख सकते हैं, लेकिन x की वैल्यू जीरो से बड़ी ही होनी चाहिए। क्लियर है ये? तो ये हमने प्रैक्टिकली देखा। तो अब हम इस चीज़ को अप्लाई करेंगे क्वेश्चन में, जब मैं लेफ्ट हैंड लिमिट निकालूंगा, ठीक है, और राइट हैंड लिमिट निकालूंगा। तो अब हम निकालेंगे left hand limit of function at x is equal to zero. तो लेफ्ट हैंड लिमिट में हम चेक करेंगे कि अगर x की वैल्यू ज़ीरो की तरफ जा रही है लेफ्ट साइड से, ज़ीरो नेगेटिव, तो फंक्शन की वैल्यू किधर जा रही है, ठीक है। अगर x की वैल्यू ज़ीरो की तरफ जा रही है लेफ्ट साइड से तो फंक्शन की वैल्यू किस ओर अप्रोच कर रही है, लेकिन कौन सा फंक्शन, फंक्शन लेंगे हम लेफ्ट हैंड साइड ज़ीरो के लेफ्ट वाला, तो ज़ीरो के पीछे यानी कि ज़ीरो से पीछे वाला, ज़ीरो से पीछे फंक्शन कौन सा है, पुट करेंगे उस फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो से पीछे फंक्शन कौन सा है, mod x over x. Okay, तो अभी अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो मोड एक्स होता है, ठीक है, वो ज़ीरो से पीछे उसका क्या बिहेवियर हो जाता है। We know that, ये अभी अभी हमने डिस्कस किया कि ज़ीरो से पीछे अगर आपने मोड एक्स में कुछ भी पुट करना है ज़ीरो से पीछे लेफ्ट साइड में, तो मोड एक्स की जो वैल्यू है, मोड एक्स को हम लिख सकते हैं माइनस एक्स। अब ये भी डिस्कस किया, मोड एक्स को माइनस एक्स लिख सकते हैं अगर आप एक्स की वैल्यू ज़ीरो से पीछे पुट कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं, ठीक है। तो मोड एक्स की वैल्यू क्या आ गई, माइनस एक्स, और नीचे क्या है, एक्स। एक्स एक्स कट गया, हमारे पास क्या रह गया, limit x approaches to zero negative minus one रह गया। तो स्टूडेंट्स देखिए एफ एक्स की वैल्यू क्या आ गई, सोल्व करके यहाँ माइनस वन आ गई। इसका मतलब अगर एक्स ज़ीरो को अप्रोच करेगा, zero negative left side, negative means left, left side, अगर एक्स ज़ीरो को अप्रोच करेगा लेफ्ट साइड से तो फंक्शन जो है वो माइनस वन को अप्रोच करेगा। कांस्टेंट नंबर आ गया तो यही आ जाएगी इसकी लिमिट माइनस वन अगर एक्स ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है लेफ्ट साइड से, ठीक है, ज़ीरो नेगेटिव माइनस है ना यहाँ पे, तो इसका मतलब लेफ्ट साइड से देख रहे हैं हम कि अगर एक्स ज़ीरो को अप्रोच कर रहा है तो फंक्शन माइनस वन को अप्रोच करेगा, ठीक है। अब हम निकालेंगे right hand limit of function at x is equal to zero, ठीक है। उसके लिए क्या करेंगे हम, limit x approaches to zero positive, हम इधर से चेक करेंगे कि अगर x की वैल्यू ज़ीरो की तरफ अप्रोच हो रही है, ओके, तो फंक्शन की वैल्यू किधर जा रही है, एफ एक्स की वैल्यू किधर जा रही है इसकी। तो उसके लिए हम अब कौन सा फंक्शन लेंगे, ज़ीरो से बड़ा। ज़ीरो से जब x की वैल्यू बड़ी थी तो कौन सा फंक्शन का बिहेवियर क्या है, ये है। ज़ीरो से जब x की वैल्यू बड़ी होगी तो हम ये वाला फंक्शन लेंगे। तो चलिए अब ये वाला फंक्शन लिया हमने, ले लिया, लेकिन हमें पता है कि मोड x की वैल्यू जब ज़ीरो से x को ज़ीरो से बड़ा लेंगे तो मोड x की वैल्यू क्या ले सकते हैं हम, प्लस एक्स, ठीक है, ये डिस्कस किया था हमने। सो it means हम मोड x को लिख सकते हैं प्लस एक्स, यानी कि x plus x means x, तो x ले लिया, नीचे x ही पड़ा है, तो ये क्या आ गया हमारे पास, ये तो कट गया और हमारे पास आया limit x approaches to zero positive one, ये तो कांस्टेंट आ गया।
तो ये जो एफ एक्स की वैल्यू आ गई वो वन आ गई, कांस्टेंट फंक्शन आ गई, ठीक है। तो it means अगर x zero को अप्रोच करेगा राइट साइड से तो फंक्शन इस कांस्टेंट नंबर को अप्रोच करेगा, वन को ही अप्रोच करेगा, ठीक है। अब लेफ्ट हैंड लिमिट हमने निकाला था माइनस वन और राइट हैंड लिमिट कितना आ गया one. So left hand limit बराबर नहीं आया राइट हैंड लिमिट के, वो माइनस वन और ये वन। एफ ज़ीरो तो ज़ीरो ही है, उन्होंने कहा था जब आप x is equal to zero लोगे तो फंक्शन की वैल्यू ज़ीरो आएगी, ठीक है। तो आगे फंक्शन की वैल्यू क्या आएगी एफ ज़ीरो पे, वो तो ज़ीरो आएगी, ठीक है। ये तीनों ही इक्वल नहीं हैं, ठीक है। हमें वैसे पहले दो इक्वल देखने होते हैं, अगर ये दोनों इक्वल आ जाएं तो हम तीसरा चेक करते हैं। अब ये दो ही इक्वल नहीं आ रहे तो फंक्शन कंटिन्यूस नहीं है x is equal to zero पे, ठीक है। ज़ीरो पर जो फंक्शन है वो टूट रहा है, क्लियर है, टूट रहा है, ओके, फंक्शन कंटिन्यूसली नहीं जा रहा है। तो स्टूडेंट्स अब हम करेंगे question number 26, determine the value of k। ये दिया है हमें क्वेश्चन कि अगर x की वैल्यू पाई बाई टू है तो हमने फंक्शन की वैल्यू थ्री लेनी है, अगर x की वैल्यू पाई बाई टू नहीं है तो फंक्शन इस तरह बिहेव करेगा। तो इसका मैंने यहाँ मेकअप किया है नीचे, ठीक है, इसको ही लिखा है मैंने एक्सप्लेन करके कि देखिए जब x की वैल्यू पाई बाई टू है तो फंक्शन की वैल्यू थ्री है, और जब x की वैल्यू पाई बाई टू नहीं है मीन्स पाई बाई टू से नीचे है या ऊपर है, तो दोनों बार फंक्शन इसी तरह बिहेव करेगा, k cos x over pi minus two x, k cos x over pi minus two x, ठीक है, जब x की वैल्यू पाई बाई टू से नीचे है या फिर ऊपर है। साथ में उन्होंने दिया है कि फंक्शन कंटिन्यूस है, ये गिवन ही दे दिया है उन्होंने कि फंक्शन कंटिन्यूस है। इसका मतलब अगर फंक्शन कंटिन्यूस हो किसी पॉइंट पे, पॉइंट क्या है पाई बाई टू, तो फंक्शन अगर कंटिन्यूस है तो लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर आएगी राइट हैंड लिमिट के, और उस पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू के भी बराबर आएगा, ठीक है। हमें पता है कि अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूस हो तो left hand limit equal to right hand limit equal to function की वैल्यू उस पॉइंट पे बराबर आती है, ठीक है। तो ये गिवन हुआ हमारे लिए, हमने निकालना है के की वैल्यू। तो देखिए अभी सबसे पहले हम करेंगे left hand limit of a function at x equal to pi by two. तो इस पॉइंट पे लिमिट निकालेंगे फंक्शन की लेफ्ट हैंड साइड से। सो पाई बाई टू के लेफ्ट में limit x approaches to pi by two negative means left में क्या फंक्शन है, पाई बाई टू के लेफ्ट में मीन्स पाई बाई टू से लेस कौन सा फंक्शन है यहाँ पे, k cos x over pi minus, put करिए value k cos x over pi minus two x. अब अगर लिमिट की वैल्यू निकालनी है तो हम इसमें पुट करके देखेंगे पाई बाई टू को, सो k cos pi by two over pi minus two pi by two. जैसे ही हमने पुट किया, देखिए कोस नाइन्टी क्या होता है, cos ninety pi by two zero, और नीचे क्या है पाई, टू टू कट गया माइनस पाई, ये भी आ गया जीरो बाई जीरो आ गया। अगर ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म आ जाए तो हम इसे इनडिटर्मिनेट फॉर्म बोलते हैं, पिछली वीडियोस में किया है। ऐसी सिचुएशन में जब ज़ीरो बाई ज़ीरो आ जाए, ठीक है, तो हमने पिछली वीडियोस में पढ़ा है कि हम या तो इसको फंक्शन को फैक्टराइज कर लेते हैं ऊपर नीचे तो लिमिट की वैल्यू आ जाती है, या रैशनलाइज कर देते हैं अगर अंडर रूट हो तो भी लिमिट की वैल्यू आ जाती है। लेकिन यहाँ पर तो ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अगर पॉसिबल नहीं है तो ऐसी सिचुएशन में हम क्या करेंगे कि x की वैल्यू जो पाई बाई टू की तरफ अप्रोच हो रही है, कहाँ से, नेगेटिव मीन्स लेफ्ट साइड से, उस x की वैल्यू को थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा पीछे ले जाएंगे, लिटिल सा pi by two minus h. X की वैल्यू को pi by two minus h put करेंगे। ये जो h है ये बिल्कुल छोटा सा डिस्टेंस है, ना के बराबर, ठीक है। तो x की वैल्यू पहले कहाँ अप्रोच हो रही थी, पाई बाई टू की तरफ जा रही थी, तो अभी कहाँ जा रही है, अभी भी पाई बाई टू की तरफ ही जा रही है, क्योंकि ये जो h है ये बहुत छोटा है, ठीक है। तो अभी भी पुट किया ना x की वैल्यू को pi by two minus h, थोड़ा सा पीछे लेके गए h जितना छोटा सा, लेकिन अभी भी x किधर जा रहा है, पाई बाई टू की तरफ ही जा रहा है। x की वैल्यू किधर जा रही है अभी भी, पाई बाई टू की तरफ। तो अगर अब मैं इस x की जगह क्या है, x equal to pi by two minus h, x की जगह मैं पुट कर दूं पाई बाई टू, ठीक है, क्योंकि अभी भी x की वैल्यू पाई बाई टू की तरफ जा रही है। तो ध्यान से देखिए पाई बाई टू उधर चला गया तो क्या आ गया, pi by two minus pi by two minus h, तो h क्या आ गया, माइनस एच क्या आ गया, जीरो, तो h कितना आ गया, जीरो, h कितना आ गया, जीरो। कहने का मतलब अगर x की वैल्यू हम पाई बाई टू से थोड़ी सी पीछे भी पुट करते हैं, x अभी भी पाई बाई टू की तरफ ही जा रहा है, जा रहा है ना, तो मैंने x को पाई बाई टू ही पुट कर दिया। तो h जो छोटा सा मैंने डिस्टेंस लिया था, x की वैल्यू पाई बाई टू से थोड़ी सी पीछे लेके गया था, वो थोड़ी सी कितनी थी, वो लगभग जीरो ही थी, लगभग। कहने का मतलब वो h zero को ही अप्रोच कर रहा था अगर x pi by two को अप्रोच कर रहा था, ठीक है। तो हमने अब इस x की जगह क्या पुट कर दिया, pi by two minus h. यहाँ पर वो देखिए कर दिया। और लिमिट चेंज जो हो गई, अब pi by two minus h है, pi by two minus h है एक्स की जगह, तो लिमिट एच में चेंज कर दी। एच किसको अप्रोच करेगा? जीरो को। जब आप एक्स की वैल्यू क्या पुट करेंगे? Pi by two minus h. Okay, x की जगह हमने pi by two minus h अगर लिख भी दिया तो एच लगभग, मैंने कहा जीरो के बराबर है लगभग, ये नहीं कहना कि जीरो है, कहना जीरो के लगभग है, जीरो को अप्रोच कर रहा है, ठीक है। तो अब क्या आएगा, हमें पता है कोस 90 माइनस थीटा कितना होता है, कोस 90 माइनस थीटा छोटी क्लासेस में पढ़ा है, के तो के ही आ गया। कोस 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, ठीक है, होता है ना sine theta, cos 90 minus theta sine theta. अब ये इसको सोल्व करेंगे, यहाँ कर रहा हूँ नीचे वाले को सोल्व, क्या आएगा pi minus two into pi by two minus h, pi minus two into pi by two minus minus plus two into h, two two cut गया, क्या रह गया pi minus pi plus two h. Okay, so pi pi cut गया, क्या रह गया टू एच। तो नीचे क्या रह जाएगा डिनोमिनेटर में सोल्व करने के बाद टू एच। ओके, हो गया टू एच, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा सोल्व किया तो आ गया टू एच। अभी हमें पता है, क्या पता है, हमने पिछली वीडियो में पढ़ा है कि ये तो है चलो कांस्टेंट, इसको ले जाते हैं बाहर, ठीक है। तो क्या पढ़ा है हमने पिछली वीडियो में कि ये एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, हमने प्लस वन में भी किया है कि h approaches to zero sine h over h. पिछली वीडियो में कैसे किया था, limit theta approaches to zero sine theta over theta किसके बराबर होता है, वन के बराबर होता है, हमें पता है। तो ये क्या वैल्यू आ गई इसकी सोल्व करने के बाद, फार्मूला लगाने के बाद वन। तो सीधा क्या लगाएंगे हम इसको, क्या वैल्यू आ जाएगी इसकी, limit h approaches to zero क्या साइन एच ओवर एच, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी के बाई टू इंटू वन। तो ये तो आ गया के बाई टू। ये किसकी वैल्यू है के बाई टू, ये है लेफ्ट हैंड लिमिट निकाली हमने, ये निकाल रहे थे। ओके, तो लेफ्ट हैंड लिमिट की वैल्यू कितनी आ गई के बाय टू। इसी तरह राइट हैंड लिमिट की भी वैल्यू आ जाएगी, लेकिन हमें पता है कि गिवन है कि लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर है राइट हैंड लिमिट के, तो यही आएगी, ठीक है, के बाई टू ही आएगी। तो ये तीनों बराबर हैं, यहाँ आ गया के बाई टू, यहाँ भी लिख दो के बाई टू क्योंकि बराबर है, ये गिवन है आपको कि फंक्शन कंटिन्यूज है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर राइट हैंड लिमिट होगी ही, और फंक्शन की वैल्यू पाई बाई टू पे जो है वो भी बराबर होगी इसके।
क्यों? क्योंकि फंक्शन कंटिन्यूस है, ये गिवन है। अगर फंक्शन कंटिन्यूस हो तो लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर राइट हैंड लिमिट बराबर फंक्शन की वैल्यू उस पॉइंट पे होती है। तो कितनी दी है पाई बाई टू पे? जब एक्स पाई बाई टू होगा तो वैल्यू फंक्शन की कितनी होगी? तीन। क्या मतलब हुआ इसका कि x की जगह जब आप पाई बाई टू पुट करोगे, यहाँ पर करो एफ पाई बाई टू, तो फंक्शन की वैल्यू कितनी है? तीन। तो यहाँ तीन पुट करेंगे तो ठीक है, हमें k की वैल्यू निकालनी है। सो कितनी आ गई? ये, ये दो ले लो, ठीक है, ये और ये। सो k by two equal to three, so k की वैल्यू क्या आ गई? क्रॉस मल्टीप्लाई करो, थ्री इंटू टू सिक्स आ गई, ठीक है, तो k की वैल्यू आ गई सिक्स, ठीक है। तो यही आंसर है हमारा कि k की वैल्यू सिक्स आएगी। यहाँ पड़ा है k function में, इसकी वैल्यू अगर सिक्स आएगी तो फंक्शन कंटिन्यूस होगा। क्या मतलब हुआ इसका कि अगर k की वैल्यू यहाँ सिक्स पुट करें तो ये फंक्शन कंटिन्यूस होगा इस पॉइंट पे पाई बाई टू पे। सो I hope आपको समझ आ गया होगा। Thank you so much for watching this channel. Take care, bye bye.